नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे अरहर और लाल मसूर की दाल। और ये दाल जो है बहुत ही टेस्टी लगती है और चावल के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए बनाते हैं अरहर और लाल मसूर की दाल। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक बॉल और यहाँ पे मैंने ले ली है अरहर और लाल मसूर वाली दाल। तो जो अरहर की दाल है वो मैंने 200 ग्राम के करीब ली है और लाल मसूर की दाल जो है 50 ग्राम के करीब ली है। अब हम जो है दाल को अच्छे से वॉश कर लेंगे। दाल को जो है अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसमें जो कलर होता है ना वो अच्छे से साफ़ हो जाए। दाल में जो है कलर सा होता है। तो यहाँ पे जो है दाल को अच्छे से वॉश कर लेंगे। दाल को हम तब तक वॉश करेंगे जब तक जो है इसका पानी साफ़ ना हो जाए, बिल्कुल साफ़ ना हो जाए, मतलब बिल्कुल कलर ना आए पानी में। तो तीन से चार बार हमें दाल को जो है वॉश कर लेंगे। अब देखिए दाल बिल्कुल साफ़ हो गई है। तो अब हम इसे इस पानी को निकाल लेंगे और अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके भीगने के लिए रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। पाँच से दस मिनट हो गए हैं, दाल अच्छे से हमारी जो है भीग चुकी है। अब हम इसे कुकर में ऐड कर देंगे और इसे दो सीटी आने तक जो है पकाएँगे। पर पहले हम इसमें जो है सारा मसाला ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर जो है ऐड कर दिए हैं और साथ ही मैंने एक बड़ा प्याज काट के स्लाइस में काट के ऐड कर दिया है। तो मैं सारे जो है प्याज, टमाटर, लहसुन सभी साथ में ऐड कर देंगे और दो हरी मिर्च ली है ये भी ऐड कर देंगे और अब इसमें पानी ऐड कर देंगे। जितनी हमें जो है दाल की थिकनेस चाहिए उस हिसाब से हम पानी ऐड करेंगे। और एक चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी और बिल्कुल थोड़ा सा इसमें मैं ऐड कर रही हूँ सरसों का तेल। और अब हम लगा देंगे ढक्कन और अब इसे दो सीटी आने तक हम इसे पकाएँगे गैस पे। तो मैं इसे जो है हाई फ्लेम में पकाऊंगी दो सीटी आने तक। तो दो सीटी जो है आ चुकी है। देखिए दाल पककर तैयार है, बिल्कुल गल गई है। दो सीटी में तो बिल्कुल पक के तैयार है दाल। और अब हम लगाएंगे तड़का दाल में। तो यहाँ पे ले लिया मैंने कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल ले लिया है और इसमें मैं अब ऐड करूँगी एक चम्मच Desi ghee और घी को मेल्ट होने देंगे और गर्म होने देंगे अच्छे से। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे जीरा, एक चम्मच जीरा। जीरे को थोड़ा सा भून लेंगे, जीरे का कलर चेंज होने तक हल्का सा भून लेंगे इसे। और ये ले लेंगे दो साबुत मिर्च और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन मैंने पहले भी ऐड किया हुआ है उबालते समय, पर दाल में जो है लहसुन का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं यहाँ पे और ऐड कर दूँगी बारीक कटा हुआ लहसुन। तो लहसुन हमारा फ्राई हो चुका है। अब इसमें जाएगा धनिया, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। और इसे भी थोड़ी देर बिल्कुल लो फ्लेम में भून लेंगे मसालों को तीस सेकंड के लिए। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच नमक। एक चम्मच मैंने दाल में उबालते समय ऐड किया था, तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच नमक यूज़ किया है। और अब जो हमने दाल उबाल के रखी उसे ऐड कर देंगे। और ये देखिए दाल बनके तैयार है। ये जो दाल है ये पाँच मिनट में बनके रेडी हो जाती है और खाने में उतनी ही टेस्टी लगती है। यहाँ पे मैंने जो है गरम मसाला यूज़ नहीं किया है, आप चाहें तो यहाँ पे एक चम्मच गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो दाल बनके तैयार है। ये देखिए चावल के साथ खाइए या चपाती के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो हम इसे एक बॉल में निकालेंगे। तो ये देखिए अरहर और लाल मसूर की दाल बनके तैयार है। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।